Hello guys, welcome to your channel MBA Wallah. तो गाइस एक कहानी शुरू हो चुकी है जहां पर आप लोग समझ रहे हो कि एक IIM का या एक अच्छे बी स्कूल का Selection criteria क्या होता है। मैं जानता हूं कि स्ट्रेटजी 2 या video 2 जहां पे हमने IIM अहमदाबाद कैटेगरी की बात करी है या IIM अहमदाबाद बी स्कूल की बात करी है, वहां थोड़ा सा आपको निराशा जरूर हुई होगी। जिन बच्चों के टेंथ और ट्वेल्थ के कंबाइंड मार्क्स अस्सी परसेंटेज से कम आते हैं एवरेज लेके, वो लोग वहां से डीबार हो जाते हैं। पर डरने की क्या है बात जब MBA Wallah है साथ, और हताश नहीं होना होता है, हमें वापस से अपने अंदर का जज्बा जगाना है, क्योंकि सिर्फ और सिर्फ एक IIM अहमदाबाद ही तो था आप लोगों के लिए भी। बाकी मोस्ट ऑफ द कॉलेजेस में टेंथ और ट्वेल्थ की कुछ वेटेज है, सिर्फ पास होना जरूरी होता है, स्क्रीनिंग नहीं होती है उससे कि टेंथ ट्वेल्थ के इतने परसेंटेज से कम है तो आप सीधा बाहर, और अगर होती है तो वो परसेंटेज बैरियर थोड़ा सा कम होता है। हाँ, उसका इंपैक्ट जरूर पड़ेगा क्योंकि हर कॉलेज में वेटेज अलग अलग है। पर आज हम बात करेंगे IIM Bangalore और FMS की, और आप देखोगे कि वहां पर जो वेटेज है वो पर्सनल इंटरव्यूज और कैट के स्कोर की ही ज्यादा होने वाली है। अगर आप कैट फोड़ते हो और पर्सनल इंटरव्यू फोड़ते हो तो टेंथ ट्वेल्थ के मार्क्स इतने मैटर नहीं करेंगे और आप अपने लिए इन अच्छे कॉलेजेस में एक सीट बुक करवा सकते हो। तो कैसे करते हैं, क्या Selection criteria होता है, चलिए आगे और जानते हैं। पहले बात करेंगे हम FMS की। FMS को IIM से कम मत समझना दोस्तों, आप इस कॉलेज के बारे में रिसर्च कर सकते हो and this is also one of the very good colleges where of course you can get good packages and you can see yourself doing actually good things after 5 years, where you will be bringing a change to the leaders world as well as the companies and as well as your society. तो जानते हैं FMS के बारे में, क्या इसका Selection criteria है, कितने कैट की परसेंटेज चाहिए और क्या टेंथ ट्वेल्थ के पुराने पाप यहाँ पर हमको तंग करने वाले हैं, और अगर करेंगे तो कितना। गाइस FMS का सिंपल क्राइटेरिया, इतने कॉम्प्लिकेटेड क्राइटेरियाज नहीं है जिस तरीके के हमने लास्ट video में IIM अहमदाबाद का देखा, अपने आप में पूरा एक LRDI का सेट था। ये थोड़ा सिंपल है, सॉर्टेड है, आसानी से समझ जाओगे। तो FMS में गाइस सबसे पहले कंपोजिट स्कोर कैलकुलेशन होगी। सर कंपोजिट स्कोर ये तो बहुत बड़ी बला थी अहमदाबाद में। नहीं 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 नहीं, यहाँ इसको समझना इतना मुश्किल नहीं होने वाला। ये कंपोजिट स्कोर सिर्फ और सिर्फ आपके कैट के स्कोर को लेके निकालते हैं। तो no tenth no twelfth for composite score, only your CAT का स्कोर। अब आपके कैट के स्कोर में गाइस तीन सेक्शंस होते हैं, right, namely VARC, LRDI and quant, right. तो VARC, LRDI और क्वांट। जब आपकी पहली स्क्रीनिंग हो रही होगी फॉर कोल्स, तो आपके कंपोजिट स्कोर के लिए सबसे ज्यादा वेटेज दिया जाएगा VARC को 40%, LRDI को 30% और क्वांट को 30%। अब बेसिकली यूनिटरी मेथड निकाल कर ही आपका स्केल स्कोर कन्वर्ट किया जा रहा है। अब आपका VARC होता है 72 में से, मान लेते हैं आपका जो भी स्केल स्कोर आया, लेट अस से कि आपने 72 में से स्कोर किया 24, लेट अस से, ठीक है, तो आपका स्कोर जो है वो ऐसे निकलेगा 24 मल्टीप्लाई बाय VARC की वेटेज कितनी थी 40%, तो 40 बाय 72, राइट। अब ये वेटेज आपकी निकलेगी, यानी ये आपका कटेगा 1 जा 3 जा और आपको जो मिलेगा पॉइंट वो मिलेगा 40/3। So this is your score out of VARC। ऐसे ही LRDI का स्कोर कितने में से आएगा? अब टोटल 60 में से होता है कैट में, ये रॉ स्कोर है, 60 में से स्कोर आते हैं आपके, तो आपका DILR का scale score multiply by 30 by 60। अब ये 30 क्यों है? क्योंकि परसेंटेज 30 थी। सिमिलरली क्वांट में कितनी थी? 30, तो 30 बाई 66। तो इस तरीके से आपका स्कोर जो है वो कंपोजिट स्कोर कैलकुलेट हो जाएगा। मान लेते हैं LRDI में आपका जो भी स्कोर आया, लेट अस से आपने दो सेट बना दिए तो आपके कितने 30 नंबर आ गए, तो 30 मल्टीप्लाई बाय 30 बाई 60, ये 1 जा 2 जा और ये कट जाएगा, आपके पास आ जाएगा 15, तो इधर आपको मिल गए 15, ठीक। सिमिलरली क्वांट में आपका जो भी स्केल्ड स्कोर आया, ठीक है, मान लेते हैं आपने स्कोर कर दिया इसमें से 33, तो मल्टीप्लाई बाय 30 बाय 66, ये 1 जा 2 जा और ये कट जाएगा 15, तो आपका कितना स्कोर हो गया 15 15 30 और 30 और ये हो गया आपका समवेयर अराउंड 13.33, ठीक है। तो आपके पास आ गया 30 एंड 43.33 के आसपास का आपका स्कोर बन गया, ठीक है। तो guys simple as it is, इस तरीके से आपका कंपोजिट स्कोर कैलकुलेट हो जाता है। अब गाइज ध्यान ये रखना, अगर आप मोटा मोटा 50% नंबर मारते हो, यानी 72 में से 36, 60 में से 30 और 66 में से 33, एक्चुअल स्कोर के सिर्फ 50-50% नंबर कॉल आएगा ही आएगा, टेंशन लेने की ज़्यादा बात नहीं है, ठीक है। सिलेक्शन मल्टीपल अदर चीज़ों पे भी डिपेंड करेगा, पर कॉल तो आ जाएगा FMS से, ठीक है। तो ये है आपकी कंपोजिट स्कोर कैलकुलेशन, ये इनका इतना इतना वेटेज, तो इंग्लिश पे ध्यान देना है, राइट। सिर्फ क्वांट और LRDI पढ़ के नहीं होने वाला, क्योंकि क्वांट के 50% के नंबर VARC के 50% के नंबर से खराब है। VARC का 50% भी अगर आता है तो उसकी वेटेज 40% में से कंप्लीकेट की जाएगी, कैलकुलेट की जाएगी। तो आप समझ जाओ कि VARC पे ध्यान देना है अगर FMS आपका टारगेट स्कूल है तो। अब ये लास्ट ईयर का डेटा है, इन्होंने कंपोजिट स्कोर निकाले और कॉल कर दिया। भाई जनरल में 101 सीट थी, 707 लोगों को कॉल गया। कंपोजिट स्कोर की कट ऑफ इतनी गई थी 47.520, पीछे इस बंदे की 43.33 है, क्योंकि ये यहाँ बड़े कम नंबर लाया, यहाँ थोड़े से ज़्यादा ले आता ये पार हो जाता, ठीक। तो एससी की 37, एसटी की 19, ओबीसी की 69, ये नंबर ऑफ सीट्स है, ये नंबर ऑफ कैंडिडेट्स हैं और ये कंपोजिट स्कोर कट ऑफ हैं लास्ट ईयर्स के हिसाब से। अब ऐसा कुछ बोलता तो नहीं है कि कितने शॉर्टलिस्ट करता है, पर आप देखो अगर एक देखोगे तो पैटर्न नजर आएगा, ये सब इंटू सेवन हो रहे हैं, ट्वेल्व सेवन जा एट्टी फोर, ट्वेंटी फाइव सेवन जा वन सेवेंटी फाइव, एक सौ एक into seven seven hundred seven, right. तो कहीं ना कहीं ये सेवन टाइम्स कैंडिडेट शॉर्टलिस्ट कर रहा है। तो अगर आप शॉर्टलिस्ट हो गए हो तो हर शॉर्टलिस्ट बच्चे में से one of the seven students will get selected. तो मतलब शॉर्टलिस्ट हो गया तो start preparing for personal interviews properly, समझ रहे हो बात को।
प्रॉपरली तैयारी शुरू करो, क्योंकि उसमें भी सात में से एक बच्चा सिलेक्ट होगा। पर इजीली हो सकते हो अगर आप प्रैक्टिस करके जाओ, उन क्वेश्चंस की तैयारी करके जाओ। तो डरना नहीं है, उल्टा डटना है तैयारी में। ये सब क्राइटेरियाज आपको डराने के लिए नहीं है, आपको सच्चाई बताने के लिए कि अब हमको और तैयारी करनी है और तरीके से फोड़ना है कि स्कोर भी लाएंगे, इंटरव्यूज की तैयारी भी करेंगे और फोड़ के आएंगे और एक सीट बुक करके आएंगे अपने लिए। तो आपने कंपोजिट स्कोर निकाल लिया भाई, कैसे निकाले मैंने सिखा दिया। उसके बाद आपको कॉल आ गई, इतने कैंडिडेट्स को कॉल आई, उसमें से इतने बच्चे सिलेक्ट हो जाएंगे। लास्ट ईयर के डेटा से आप चेक कर सकते हो कि अच्छा लगभग इतना स्कोर मेरा बन रहा है तो मेरे को कॉल आ जाएगी। अब जब कॉल आ गई तो स्टेज टू फाइनल सिलेक्शन। अब फाइनल सिलेक्शन में देखो टेंथ ट्वेल्थ का कितना सा वेटेज है। देखो गाइस बड़ा सिंपल, कैट के स्कोर को दे रहे हैं फिफ्टी परसेंट वेटेज, सबसे ज्यादा कैट के स्कोर को वेटेज दी गई। क्लास टेंथ सिर्फ और सिर्फ दस परसेंट, क्लास ट्वेल्थ सिर्फ और सिर्फ दस परसेंट। तो अगर आप साठ सत्तर परसेंट भी रह गए हो क्लास टेंथ में और आपका दोस्त नब्बे परसेंट भी लेके आ गया कॉम्पिटिटर, तो फिर उसको दस में से दस मिल रहे होंगे या नौ मिल रहे होंगे, तो आपको दस में से छः या सात मिल रहे होंगे, तो दो ही पॉइंट का तो फर्क आया। खींचो ना यहाँ पे, यानी कि कैट का स्कोर फोड़ दो तो अच्छे कॉलेजेस हैं। हाँ जरूरी नहीं है IIM अहमदाबाद मिल जाए या वो नहीं मिल पा रहा, टेंथ ट्वेल्थ बेकार हो गई तो, पर बाकी तो अवेलेबल है ना, उनको तो लो जाके। ऐसे डर के बैठ जाओगे तो क्या होगा। स्टेटमेंट ऑफ पर्पस का दस परसेंट जो आप लिख के बताओगे कि मेरा क्या पर्पस है, मैं क्यों इस कॉलेज में आना चाहता हूँ, मैं क्यों MBA करना चाहता हूँ, या क्या देखता हूँ मैं अपने major goals long term and short term, इस तरीके की बातें। एक्सटेम्पोर, वहां पे आपको कोई टॉपिक दिया जाएगा जो आपको बोलना होगा, उसका फाइव परसेंट वेटेज और पर्सनल इंटरव्यू का पंद्रह परसेंट वेटेज। अब देखने की बात यह है कि यहाँ पर कैट को बहुत वेटेज दिया गया है फाइनल सिलेक्शन में, जबकि पीआई को पंद्रह परसेंट ही दिया गया है। ये अकेला ही फिफ्टी परसेंट है जो इनके बराबर का है। जबकि जनरली आप IIMs की बात करते हो तो फाइनल सिलेक्शन में इसका जो वेटेज है कैट का, वो पर्सनल इंटरव्यू से कम ही होता है। सबसे ज़्यादा वेटेज जो पर्सनल इंटरव्यू को देते हैं फोर्टी फिफ्टी, राइट, यहाँ पंद्रह। तो अगर आप थोड़े से इंट्रोवर्ट टाइप के आदमी हो, राइट, आप थोड़ा लोगों से बातें करने में कतराते हो या अपने आप को एक्सप्रेस करने में कतराते हो या इंटरव्यूज से डरते हो, तो FMS is a very very good option for you. क्यों? क्योंकि मैक्सिमम वेटेज फिफ्टी परसेंट की है। कैट फोड़ दो, चांसेस बहुत हाई हो जाते हैं। पर इसका ये मतलब नहीं है कि हम अपनी कम्युनिकेशन स्किल्स पे वर्क ना करें, क्योंकि कम्युनिकेशन स्किल्स आपके डायरेक्ट या एक्सटेम्पोर, आपके डायरेक्ट इंटरव्यू और आपका जो विजन है वो बहुत इंपॉर्टेंट होना चाहिए, क्योंकि उस पर दस परसेंट your statement of purpose. ये दोनों छोटी छोटी चीज़ें हैं। टेंथ ट्वेल्थ तो IIM अहमदाबाद नहीं मिल रहा ना, टेंथ ट्वेल्थ का स्कोर खराब है तो FMS लो, जाओ, अच्छा ही करोगे जीवन में। पाँच साल बाद बढ़िया पैकेज होगा, बढ़िया जॉब होगी, बढ़िया स्टेटस होगा, you will be doing some good work. तो घबराने की बात क्या है? सर IIM अहमदाबाद तो मिलेगा नहीं, मैं कैट की तैयारी क्यों करूं? अरे कैसी बातें कर रहा है भाई, अगर IIM अहमदाबाद नहीं तो IIM कैलकाटा है, IIM Bangalore है, यहाँ पे जो स्क्रीनिंग है वो टेंथ ट्वेल्थ की इतनी आपको ऐसे नहीं होगा कि भाई नब्बे नब्बे परसेंट नहीं आए तो नहीं बुला रहा, बुला रहा है, जाओ इंटरव्यूज की अच्छे से तैयारी करो, कैट अच्छे से पढ़ो, सिलेक्शन होगा, घबरा क्यों रहे हो, ठीक है। तो सिर्फ एक कॉलेज को देख के मैं रोते रहूं तो ये मेरे विजन में प्रॉब्लम है। एक को छोड़ के बाकी के दस कॉलेजेस जो आपको बुलाने के लिए तैयार बैठे हैं, जो कि एक अच्छे कॉलेजेस हैं, आप उनके लिए नहीं फोकस कर रहे हो, पर जो नहीं मिला उसके लिए फोकस कर रहे हो। हमेशा ऐसा ही होता है जिंदगी में, जो चीज़ नहीं मिल रही इंसान उसके पीछे रोता रहता है, जो मिल गई उसके लिए कभी थैंक नहीं करता। भाई मेरे पास ये नहीं है, मेरे पास वो नहीं है, अरे देखो उसको जिसके पास पैर भी नहीं है, हाथ भी नहीं है, वो तब भी लगा है जीवन में। इसी तरीके से आप कर रहे हो, आपकी टेंथ ट्वेल्थ की परसेंटेज कम है तो लगो ना जीवन में, फाइट तो करो, बाकी कॉलेजेस तो तैयार है ना, फोकस ऑन दैट। इसलिए उनमें से एक है FMS. टेंथ ट्वेल्थ पे इतना फोकस नहीं कर रहा, जान रहा है कि हो सकता है बचपन में आपका ध्यान नहीं था अकेडमिक्स की तरफ, आप उसकी इंपॉर्टेंस नहीं जानते थे, पर आज आप उसकी इंपॉर्टेंस जानते हो, अकेडमिक्स की इंपॉर्टेंस जानते हो और उसके हिसाब से आप मेहनत कर रहे हो और कैट फोड़ के आए हो। तो वो आपके कैट, आपके अब जो आपका लाइफ का विजन है और आपके पर्सनल इंटरव्यू स्किल्स यानी कि कम्युनिकेशन स्किल्स, आपके विजन के स्किल्स को अलाइन करके आपको एक सीट दे देता है और जेन्युइनली दे रहा है। लो, मेहनत करो, पाओ। चलो आगे बात करते हैं। अब IIM Bangalore, IIM A B C मिल जाए तो भगवान मुझे कुछ नहीं चाहिए, प्रसाद चढ़ाऊंगा, ऐसी बातें करते हमने बहुत बच्चों को सुना है। This is one of your dream college again. मैं जानता हूँ I M A B C के पीछे बच्चे हैं दीवाने। तो I M A B C का I am B यानी कि बैंगलोर। तो जानते हैं इसके बारे में कि इस ड्रीम कॉलेज में जाने की टिकट क्या है या फिर कंडीशंस क्या है। तो IIM के क्राइटेरिया आप जानते हो, स्टेज वन होती है जिसमें कैट का स्कोर और academic history, basic screening on the basis of your CAT के कट ऑफ्स। कट ऑफ पार होने के बाद सीधा कॉल तो आता नहीं है, फिर अकेडमिक हिस्ट्री जांची जाती है, उसका कुछ वेटेज होता है, कैट के स्कोर का कुछ वेटेज होता है, उसको मिला के कॉल आता है। और जब कॉल आ गया तो फिर एक अलग क्राइटेरिया के वेटेजेस होते हैं जिससे आपका फाइनल सिलेक्शन होता है। जानते हैं सबकी परसेंटेजेस, राइट। अब तो इन तीन वीडियो के बाद बच्चे के मन में ये डाउट निकल गया होगा, सर टेंथ का स्कोर क्या, ट्वेल्थ का स्कोर क्या, सर कैट का कितना weightage, sir percentile cut off तो अस्सी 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 दे रखा है तो नब्बे का चाहिए। अरे कट ऑफ है, स्क्रीनिंग है अस्सी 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 की, पर जब वेटेज उसकी मान लेते हैं पचास परसेंट हो गई तो अस्सी परसेंट ला, पर लाओगे या नाइनटीन परसेंटाइल लाओगे, फायदा किसमें, नाइन्टी परसेंटाइल में। सही बात है कि नहीं? चलो जी, तो सबसे पहले minimum CAT percentile cut off, अगर ये बेस पार नहीं कर पाते हो तो पहले ही डिबार, अब तो कॉल आ ही नहीं सकता, गेम ओवर हो चुका है। तो गाइस मेरे ख्याल से काफ़ी क्लियर टेबल है, स्नैपशॉट ले लो, बताने की जरूरत नहीं है, बार बार देख चुके हो। ओपन कैटेगरी मतलब जनरल वाली, तो आपका अगर वीआरसी में से अस्सी से ज़्यादा, एलआरडीए में सेवेंटी फाइव से ज़्यादा, क्वांट में सेवेंटी फाइव परसेंटाइल से ज़्यादा और ओवरऑल एट्टी फाइव परसेंटाइल से ज़्यादा, सब परसेंटाइल है, कोई भी रॉ स्कोर या स्केल्ड स्कोर नहीं है, इतनी परसेंटाइल आपको लानी है। Individual cut offs, overall cut offs, अगर ये क्रॉस होती है तो कॉल आने के चांसेस हैं, और ये पार नहीं होती तो कॉल तो पक्का नहीं आएगा। अब जो बच्चे इसको पार कर गए इनकी एकेडमिक हिस्ट्री जांची जाएगी। अब एकेडमिक हिस्ट्री में क्या क्या चीज़ों को देखा जाएगा समझते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं टेंथ और ट्वेल्थ के मार्क्स की। टेंथ और ट्वेल्थ के जो मार्क्स हैं उसको नॉर्मलाइज किया जाएगा। कैसे किया जाएगा? नाइन्टियथ परसेंटाइल स्कोर जो होगा, जो भी बच्चे पास्ट टू इयर्स का डेटा उठाते हैं, ये देखो पास्ट टू इयर्स का डेटा उठाएंगे जिन्होंने यहाँ पे आए होंगे, राइट। तो उस डेटा के हिसाब से जो नाइन्टियथ परसेंटाइल वाला बच्चा होगा, मतलब मान लेते हैं सौ बच्चों का डेटा उठाया, तो उसमें जिस बच्चे से नब्बे लोग पीछे होंगे, राइट, जिस बच्चे से नब्बे लोग पीछे होंगे, यानी जो टॉप टेंथ का टेंथ वाला बच्चा होगा उससे नब्बे लोग पीछे होंगे, यानी रैंक टेन वाला बच्चा नब्बे लोगों के आगे, तो उसकी नाइन्टी परसेंटाइल हो गई। तो उन सौ बच्चों को अगर मैं अरेंज करूंगा टॉप से बॉटम तक, तो जो टेंथ रैंक वाला बच्चा है उसकी परसेंटाइल से ज़्यादा परसेंटाइल आपकी है, राइट, तो आपका नॉर्मलाइज स्कोर अच्छा होगा, कम होगी तो बेकार हो जाएगा, राइट। तो आपका स्कोर अपॉन टेंथ रैंक वाले का स्कोर, उससे आपका स्कोर किया जाएगा नॉर्मलाइज, राइट। तो आप डिवाइड करोगे नाइन्टियथ परसेंटाइल वाले का score from your score, simple. तो इससे आपका टेंथ टेंथ का स्कोर जो है नॉर्मलाइज हो गया। मतलब मान लेते हैं आपकी नाइन्टी परसेंट आई टेंथ ट्वेल्थ में मिला के, ठीक है। अब जो मेरा डेटाबेस था उसमें सौ लोग थे, तो इसमें जो टेंथ वाला बच्चा होगा इससे पीछे नब्बे लोग हैं, तो इस भाई की हो गई नाइन्टी परसेंटाइल। अब मान लेते हैं इस वाले बच्चे की आई थी नाइन्टी टू परसेंट, तो आपकी जो परसेंटेज है वो नॉर्मलाइज हो जाएगी नाइन्टी बाय नाइन्टी टू करके, सिंपल एज दैट. तो इस तरीके से आपका टेंथ और ट्वेल्थ का मार्क्स एडजस्ट कर दिया जाएगा। पर ऐसा नहीं है कि अगर आपके इतने से नहीं है, इससे कम है तो आपको कॉल नहीं आएगा, इससे ज़्यादा है तो कॉल आएगा, नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। आपका जो स्क्रीनिंग है वो सिर्फ और सिर्फ only on the basis of CAT के बेसिक कट ऑफ्स है। एंड ऑफ कोर्स आप जनरल कैटेगरी से ग्रेजुएट कर गए हो तो पचास परसेंट से ज़्यादा आपका ग्रेजुएशन में मार्क्स हो, इतना तो होना चाहिए, ठीक है। अब गाइज इसके बाद क्या होगा, टेंथ ट्वेल्थ के मार्क्स आ चुके हैं, ये यूज होंगे आगे, इनकी वेटेज अलग होगी फॉर कॉल्स, ठीक है, पर वो वेटेज कम ही होगी, तो ये इतना बड़ा फैक्टर नहीं होने वाला है आपके और कॉल के बीच में। देखेंगे कौन बड़ा फैक्टर होने वाला है। अब work experience and professional courses, ये एक और चीज़ है जिसके बेसिस पे आपकी कुछ वेटेज होगी for the calls. Work experience का फॉर्मूला ये है, बड़ा सिंपल सा, easy, not very difficult. Ten x by thirty six अगर आपका वर्क एक्सपीरियंस जीरो से थर्टी सिक्स मंथ्स के बीच में है तो, मतलब अगर आपका वर्क एक्सपीरियंस दो साल का है लेट सी, तो दो ईयर्स मतलब ट्वेंटी फोर मंथ्स का वर्क एक्सपीरियंस है, तो आपको कितने पॉइंट मिल जाएंगे बेटा, टेन इंटू एक्स, एक्स यानी नंबर ऑफ मंथ्स, यानी कि ट्वेंटी फोर अपॉन थर्टी सिक्स, यानी कि ten multiply by two by three, कितना हो गया ट्वेंटी बाय थ्री, यानी कि सिक्स पॉइंट सिक्स सिक्स। तो सिक्स पॉइंट सिक्स सिक्स आपको पॉइंट्स मिल जाएंगे। मैक्सिमम अचीव कर सकते हो टेन, यानी कि अगर आपका तीन साल टच हो जाता है, तीन या तीन साल से ज़्यादा, तो वर्क एक्सपीरियंस में आपको मिलेंगे दस पॉइंट्स, ठीक है।
अब प्रोफेशनल कोर्स, अगर आप सीए हो, राइट, या कॉस्ट अकाउंटिंग कर रहे हो, या कंपनी सेक्रेटरी हो, ठीक है, तो इनको प्रोफेशनल कोर्स में गिना जाएगा और सिर्फ और सिर्फ इन्हीं को गिना जाएगा। और इसका जो मार्क्स हैं वो किस तरीके से होंगे, अगेन उसको नॉर्मलाइज किया जाएगा, ठीक है, using some mean and standard deviation. क्या फॉर्मूला डिटेल में इनकी वेबसाइट पे दे रखा है, अभी उसको समझने में नहीं जाते। जितना ज़्यादा लाओगे, मीन से ऊपर होगे तो अच्छी बात है ऑब्वियसली, राइट। तो वर्क एक्सपीरियंस और प्रोफेशनल कोर्सेज, इनका ये क्राइटेरिया हो गया, ठीक है। इसका भी कुछ वेटेज होगा, वेटेज कितना होगा जानते हैं, तो टेन ट्वेल्थ उसको नॉर्मलाइज कर दिया, वर्क एक्सपीरियंस और प्रोफेशनल कोर्स इसको नॉर्मलाइज कर दिया, कैट का स्कोर अब उसको जानते हैं, राइट। कैट के स्कोर को अगर आप देखोगे तो 55 पॉइंट्स मिलेंगे आपको कैट में से। किस तरीके से, वीआरसी को करा जाएगा 19 पॉइंट्स में से, data interpretation and logical reasoning LRDI को करा जाएगा 21 पॉइंट में से। तो यहाँ सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है आपकी एलआरडीआई, राइट। 55 में से अगर आप देखोगे कैट स्कोर की वेटेज है 55, इसमें एलआरडीआई को सबसे ज्यादा वेटेज दिया जाएगा, एलआरडीआई का वेटेज है 21, ठीक। और आपका वर्बल का 19 और क्वांट का सबसे कम 15, राइट। तो ये हो गया आपका एलआरडीआई, वर्बल आपका हो गया 19 और क्वांट आपका हो गया 15। This is the weightage how this 55 is further divided. अब देखो कॉल लाने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर क्या हो रहा है, कैट का स्कोर। भाई टेंथ और ट्वेल्थ के तो सिर्फ पंद्रह पंद्रह की वेटेज है, कोई स्क्रीनिंग इस पे है नहीं कि अस्सी परसेंट से कम है तो कॉल ही नहीं कर सकता। यहाँ पे थोड़े से नंबर ही तो कम मिलेंगे, यहाँ फोड़ो और पार करो। दूसरी बात, जेंडर डाइवर्सिटी को पांच नंबर मिलेगा भाई, ठीक है। वर्क एक्सपीरियंस और प्रोफेशनल कोर्स को दस पॉइंट्स मिलेंगे जो हमने निकाले। कौन सा फॉर्मूला था, ये रहा फॉर्मूला। अगर आप वर्किंग एक्सपीरियंस तो इस फॉर्मूले से, और अगर आप कोई कोई प्रोफेशनल कोर्स कर रहे हो तो इस फॉर्मूले से नॉर्मलाइज करके जो आएगा दस में से पॉइंट्स आ जाएंगे टोटल सौ में से। इसके हिसाब से बच्चों को बुला लिया जाएगा, इंटरव्यू के कॉल्स आ जाएंगे, ठीक है। क्लियर बात यहाँ तक क्लियर होती है, ठीक है। अब जेंडर डाइवर्सिटी के जो पांच पॉइंट्स हैं जो लड़कियों को मिलने वाले हैं यहाँ पर, या ट्रांसजेंडर को मिलने वाले हैं, लड़कों को जीरो मिल जाएगा, लड़की और ट्रांसजेंडर को पांच मिल जाएगा। ये सिर्फ और सिर्फ कॉल लाने तक लाजमी है। जब स्टेज टू में फाइनल सिलेक्शन हो रहा होगा तब इन पॉइंट्स की कोई जेंडर डाइवर्सिटी को कोई अलग से पॉइंट नहीं दिया जाएगा, ये सिर्फ और सिर्फ कॉल तक है। अब इसके हिसाब से जो टॉप के बच्चे उनको कॉल आ गई, अब ये सब वेटेज हो जाती है स्क्रैप। ये सिर्फ और सिर्फ कुछ बच्चों को छाट के कॉल लाने तक की बातें थी, जिसमें आप देख रहे हो कि सबसे ज्यादा था कैट का स्कोर, तो इसको फोड़ दो, काम हो जाएगा। टेन ट्वेल्थ को लेके रो मत। अरे आपके दोस्त को पंद्रह में से पंद्रह ही मिल गया, आपको पंद्रह में से आठ छह तो आठ दस नौ कुछ तो मिलेगा, सही बात है कि नहीं? फेल थोड़ी हो।
सत्तर परसेंट रह गई है, अस्सी परसेंट रह गई है, तो दो तीन पॉइंट उससे पीछे हो जाओगे, ज़्यादा से ज़्यादा पाँच पॉइंट उससे पीछे हो जाओगे। यहाँ आगे निकालो ना उससे अपने आप को। और देखो फोकस यहाँ पर एल आर डी है, क्वांट बहुत अच्छी है, फोड़ के आ गए पर वेटेज उसकी पंद्रह में से ही कन्वर्ट होगी, समझ रहे हो बात को। तो यानी कि क्वांट में फोड़ के सबसे ज़्यादा नंबर लाना इज नॉट ज़्यादा फायदे वाली चीज़। एल आर डी आई में फोड़ के नंबर लाना सौ से ज़्यादा, ये बहुत काम की चीज़ है, क्योंकि इसका वेटेज बहुत ज़्यादा है, इक्कीस है, पंद्रह है। यहाँ पे आपको दिख रहा होगा छः का ही डिफरेंस है, पर फिफ्टी फाइव में से छः का डिफरेंस बहुत होता है, लगभग लगभग पंद्रह परसेंट की बात हो गई है। ठीक, चलो अब आपको कॉल आ चुका है, अब फाइनल बैटल की बात चल रही है। फाइनल बैटल की वेटेज देखते हैं। अब लोगों का कॉल आ गया, लोगों का इंटरव्यू हो गया, ठीक है। अब देखो कहानी, इंटरव्यू होने के बाद कैट के स्कोर की वेटेज रहती है पच्चीस, अभी भी काफ़ी डिसेंट है। और जो आपका इंटरव्यू हो रहा है इसकी हो जाती है थर्टी फाइव, यानी कि अभी भी मिला के इसकी फिफ्टी है, टेन ट्वेल्थ का स्कोर तो परेशान कर ही नहीं रहा है। इनफैक्ट उसकी वेटेज तो और कम हो गई, सिर्फ दस दस ट्वेंटी की रह गई। तो अगर आप कैट फोड़ते हो और किसी तरीके से कॉल तक अपने आप को पहुंचा दिया तो फिर टेंथ और ट्वेल्थ मायने नहीं रखने वाला है। कैट फोड़ा है ना, पीआई फोड़ो और पेपर निकालो। So work on your communication skills, work on your vision, work on the CAT without thinking कि IIM अहमदाबाद कॉल नहीं करेगा, मेरा टेंथ ट्वेल्थ मिला के अस्सी परसेंट से पार नहीं। तो घबरा क्यों रहे हो, जो है हाथ में उसके लिए फाइट करो। फिर रिटन असेसमेंट टेस्ट जो आपका होता है उसमें आपके दस की वेटेज और वेटेड वर्क एक्सपीरियंस और प्रोफेशनल कोर्स, ये आपका दस में से, and this will make your hundred marks. तो ये कहानी है आपकी। अब ट्वेंटी फाइव पॉइंट्स कैट में से कैसे बटेंगे? ट्वेंटी फाइव पॉइंट्स कैट का जो स्कोर है आपका, इसमें वापस सबसे ज़्यादा वेटेज एल आर डी आई का, राइट। एल आर डी आई कितना वेटेज हो गया टेन, वी आर सी का, वी आर सी का कितना वेटेज हो गया आपका एट पॉइंट सेवन फाइव, और क्वांट का, क्वांट का कितना हो गया, क्वांट का हो गया आपका सिक्स पॉइंट टू फाइव। अगर आप गौर से देखोगे तो ऑर्डर वापस वही है। एल आर डी आई का सबसे ज़्यादा टेन आउट ऑफ ट्वेंटी फाइव, यानी चालीस परसेंट तो एल आर डी आई का ही ले रहे हैं वो लोग। Forty percent, ten upon twenty five into hundred, forty percent of the weightage of CAT, इस पच्चीस में से forty percent of the weightage of CAT is from L R D I. ठीक है, ऐसा नहीं है कि तीन एग्जाम तीन आपके सेक्शन है तो सबका thirty three point three three, thirty three point three three, thirty three point three three ना, चालीस परसेंट एल आर डी आई का। तो अगर एल आर डी आई फोड़ते हो ना तो बहुत हाई चांसेस है कि आपका यहाँ से कॉल भी आएगा और आपका सिलेक्शन भी होगा। ठीक है, और क्वांट स्पेसिफिकली अगर आपका थोड़ा सा ढीला भी है पर वी आर सी और एल आर डी आई फोड़ के जा रहे हो तो गाइस यू आर बेटर. तो यानी कि एक बच्चे के सौ नंबर आए, दूसरे बच्चे के भी सौ नंबर आए, पर ये क्वांट में ज़्यादा लाके सौ लाया था और ये एल आर डी और वी आर सी में ज़्यादा लाके सौ लाया था, तो this is the more preferable candidate. इसका जो स्कोर है ना वो बहुत हाई होगा कंपेरेटिव टू दिस स्टूडेंट.
सिंपल, क्योंकि क्वांट सिर्फ और सिर्फ 6.25 है, 18.75 ऑफ दिस 25 तो VARC और LRDI बना रहा है, ठीक है। 6.25 अपॉन 25 इज जस्ट 25%, यानी इसकी 25% वेटेज है और इन दोनों को मिला के 75% वेटेज है, राइट। तो guys this is it, right. अगर आप मोटा मोटा देखोगे तो IIM, सब के सब IIMs का सिलेक्शन प्रोसेस दो स्टेजेस में होता है, राइट। सबसे पहले होती है प्रिलिमिनरी स्क्रीनिंग, जो होती है कैट के परसेंटाइल्स पे, जो आपको काफी कम दिखेंगी, 70, 75, 75, 80, 85, राइट, मैक्सिमम 90। और उतना लाना बड़ा आसान होता है, 100 में से आपके 198 में 70 75 नंबर ले आ जाती है इतनी परसेंटाइल्स, ओवरऑल 75 की बात कर रहा हूँ मैं। तो गाइस बेसिक स्क्रीनिंग आप पार करा दो, सबसे पहले तो कैट का स्कोर ही आया। उसके बाद स्टेज 1 जो होती है उसमें क्या होता है, एक वेटेज होती है जिसमें कैट की हाईएस्ट वेटेज रहती है, ठीक है। तो कैट की हाईएस्ट वेटेज होगी, टेंथ का कुछ वेटेज होगा, ट्वेल्थ का कुछ वेटेज होगा, आपके वर्क एक्सपीरियंस का कुछ वेटेज होगा, थोड़ा बहुत जेंडर डाइवर्सिटी का वेटेज होगा। तो कैट फोड़ दिया है तो हो जाएगा काम। उसके बाद जब कॉल आ गया then you move to the stage 2। अब स्टेज 2 में पहुंचने के बाद स्टेज 1 के सारे नंबर हो गए बेकार, अब कुछ छठे हुए लोग स्टेज 2 में आ गए। स्टेज 2 में पर्सनल इंटरव्यू हो गया, तो पर्सनल इंटरव्यू सबसे ज़्यादा हो जाता है फिर, IIMs की बात कर रहा हूँ मैं, ठीक है। अब कैट का जो स्कोर है वो 20-30 के आसपास का रह जाएगा, पर्सनल इंटरव्यू जो है वो आपका 40-50 के आसपास का चला जाएगा। टेंथ ट्वेल्थ के नंबर और थोड़े थोड़े कम वेटेज मायने रखने वाले हैं, एंड उसके हिसाब से आपको फिर फाइनली कॉल आ जाएगा, ठीक है। कुछ लोग वर्क एक्सपीरियंस कंसीडर करेंगे, कुछ उसको पीआई के साथ ही इनकॉर्पोरेट कर देंगे आपसे बात करने के लिए, कुछ आपके विजन को कंसीडर करेंगे, कुछ पीआई के साथ ही उसको डाल देंगे। हाँ, पीआई और वैट जरूर होगा, रिटन असेसमेंट टेस्ट जरूर होगा। पर जैसे ही आप इनको छोड़ के बी स्कूल्स की तरफ जाते हो जो कि IIMs नहीं है, जैसे कि FMS की हमने बात करी, तो इसके स्टेज 2 में भी कैट का अच्छा खासा वेटेज है। तो मोर और लेस मेरी कहानी सिर्फ इतनी सी है कि सिर्फ IIM अहमदाबाद का क्राइटेरिया देख के मत डरो, इस चीज़ को लेके मत डरो कि मेरा टेंथ ट्वेल्थ में 90 पार नहीं है तो मैं किसी भी अच्छे बी स्कूल नहीं जा सकता। ये सब सिर्फ और सिर्फ आपके सामने मिथ्स हैं, मैं आपको पूरे पूरे क्राइटेरिया दिखा सकता हूँ। और ये भी बातें मत देखो कि भाई अच्छा अहमदाबाद में तो 80-85 का परसेंटाइल कट ऑफ जा रहा है तो मेरे को तो बोला लगा, ऐसा कुछ नहीं है, वो प्रिलिमिनरी स्क्रीनिंग है बस। कोशिश करो कि आप 95 से ज़्यादा परसेंटाइल मारो, और इंजीनियर हो तो 98 से भी ज़्यादा मारो, राइट। इतनी परसेंटाइल अगर मार दी और आपके एकेडमिक हिस्ट्री एवरेज भी है, मतलब टेंथ ट्वेल्थ और ग्रेजुएशन में आपके 80 80 प्लस भी हैं और ग्रेजुएशन में आपका 70 प्लस 65 प्लस भी है, then also you can beg some good colleges given that आप इंटरव्यू अच्छे से देके आओ। So work on your interview skills, work on your communication skills, work on your vision कि MBA क्यों करना चाहते हो, and work on your CAT preparation. If all these things club up, जो पास्ट में हो गया उसको भूलो, forget the past, work for your future. That is a simple message from me today.
Forget the past and work on your future. If you like it, comment पे लिख देना कि सर अब मैं पुरानी बातों को भूल जाऊंगा और फोकस करूंगा एक ब्राइट फ्यूचर के लिए, फोड़ने के लिए। अब मैं फालतू के मिथ्स अपने दिमाग में नहीं आने दूंगा कि टेंथ ट्वेल्थ के मार्क्स का मैं अब मैं क्या करूं, अब मैं क्या करूं। बहुत सारे कॉलेजेस हैं आपको लेने के लिए तैयार हैं, पर टेंथ ट्वेल्थ खराब कर दिया और उस सोच में कैट का स्कोर भी खराब कर दो और उस सोच में अपनी बाकी स्किल्स पे वर्क ना करो, ये अपने साथ आप जाती कर रहे हो। तो get ready for a good B school, फोड़ना है, एक अच्छा कॉलेज लेना है और कमेंट में आके बताना है मैंने इस कॉलेज को क्रैक कर दिया। मोटा मोटा आप सबका क्राइटेरिया सेम है। That's it and take care, bye bye. यहाँ पे इस वीडियो और इस सीरीज को एंड करते हैं। कुछ और कॉलेज चाहिए होगा फिर भी मेरे को बता देना, मैं लास्ट में आपके लिए लेके आ जाऊंगा। चलो guys, bye bye and take care. Let's make your ambitions into reality.